तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 24 में हमसे क्या पूछा गया है। A truck of mass 500 kilogram moving at 4 metre per second collides with another truck of mass 1500 kilogram moving in the same direction at 2 metre per second. तो यहाँ पे जो ट्रक का मास है वो यहाँ पे कितना गिवन है 500 किलोग्राम, और उसकी जो यहाँ पे वेलोसिटी है वो हमें यहाँ पे रखे 4 मीटर पर सेकंड। वो यहाँ पे क्या करता है, दूसरे ट्रक से टकराता है, और जो दूसरे ट्रक का मास है वो यहाँ पे क्या है 1500 किलोग्राम है, और जब वो टकराता है तो वो यहाँ पे सेम डायरेक्शन में मूव करते हैं, और उसकी जो यहाँ पे वेलोसिटी होती है वो यहाँ पे क्या होती है 2 मीटर पर सेकंड होती है। तो हमें यहाँ पे क्या बताना है, कॉमन वेलोसिटी बताना है आफ्टर कोलिजन। तो करते हैं यहाँ पे सॉल्व और देखते हैं यहाँ पे क्या क्या गिवन है। तो हमें यहाँ पे दो ट्रक गिवन है और दोनों ट्रक का मास भी गिवन है। तो ट्रक वन का हम यहाँ पे एम वन लेके चलेंगे। एम वन हमें यहाँ पे कितना रखा है 500 किलोग्राम दे रखा है, और जो एम टू है वो हमें यहाँ पे कितना रखा है 1500 किलोग्राम दे रखा है। और उसके बाद जो यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी है वो यहाँ पे क्या है 4 मीटर पर सेकंड है बिफोर कोलिजन। तो you one हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा 4 मीटर पर सेकंड हो जाएगा। एंड आफ्टर यहाँ पे क्या होगा 2 मीटर पर सेकंड। तो you to हम यहाँ पे क्या लेंगे 2 मीटर पर सेकंड लेंगे। और कॉमन वेलोसिटी को हम यहाँ पे v से डिनोट करेंगे। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ कॉमन वेलोसिटी हमारे यहाँ पे क्या होगी v होगी। तो कॉमन वेलोसिटी के लिए हमें यहाँ पे कंबाइंड मास भी लेना पड़ेगा दोनों ट्रक का। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ combined mass of both truck, combined mass of both trucks. तो दोनों ट्रक का जो यहाँ पे कंबाइंड मास होगा वो यहाँ पे क्या होगा 500 प्लस यहाँ पे क्या होगा 1500 किलोग्राम होगा। तो दोनों का यहाँ पे कितना हो जाएगा टोटल 2000 किलोग्राम हो जाएगा। उसके बाद हमें यहाँ पे क्या करना है, law of conservation of momentum का फॉर्मूला यूज करना है। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ according to law of conservation of momentum, according to law of conservation of momentum. Conservation of momentum आपको यहाँ पे पूरा लिखना है, मैंने यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में लिखा है। और law of conservation of momentum यहाँ पे क्या होता है, जो तो कोई भी चीज़ ना तो यहाँ पे खत्म होती है ना ही बनती है, वो यहाँ पे क्या होता है एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में चेंज होती है। तो मोमेंटम यहाँ पे क्या हो रहा है एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में यहाँ पे क्या हो रहा है चेंज हो रहा है। तो इसका फॉर्मूला हमारे यहाँ पे क्या होता था M one U one plus M two U two equal to यहाँ पे क्या हो जाएगा combined mass and combined velocity. तो एम वन यहाँ पे कितना रखा है 500 किलोग्राम, you one यहाँ पे कितना होगा 4 होगा, प्लस एम टू यहाँ पे कितना हो जाएगा 1500 किलोग्राम, you to यहाँ पे कितना हो जाएगा 2 इक्वल टू कंबाइंड मास यहाँ पे कितना होगा 2000 किलोग्राम, कंबाइंड वेलोसिटी हमें यहाँ पे निकालनी है। तो ये हमारे यहाँ पे क्या होगा v इक्वल टू, इसको मैं मल्टीप्लाई करूँगा तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा 2000 हो जाएगा, प्लस ये हमारे यहाँ पे क्या होगा 1500 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा 3000 अपॉन यहाँ पे क्या होगा 2000 हो जाएगा। इन दोनों को प्लस करने पे ये हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा 5000 डिवाइडेड बाय 2000। तो यहाँ पे क्या होगा 0 से 0 कैंसिल आउट हो जाएंगे एंड यहाँ पे क्या होगा टू टू जा फोर एंड टू फाइव जा टेन। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा 2.5 मीटर पर सेकेंड। तो इसका मतलब यहाँ पे कॉमन वेलोसिटी हमारी कितनी आएगी 2.5 मीटर पर सेकेंड आएगी। तो होप आपको ये वाले क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।